अचानक एलिस की नजर, रोट साइड में बने अंटीक चीजों के एक शॉप पर पढ़ती है, जिसे एक बूरी औरत चला रहे थी, एलिस उस बूरी औरत को जमीन से एक गोल्डन टीपॉट उठाकर शॉप के अंदर ले जाती हुई देखती है, उस गोल्डन टीपॉट से जान को हैरानी होती है, और एलिस कहती है कि ये टीपॉट इतना प्यारा है कि वो खुद को रोक नहीं पाई, सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि एलिस फोन पर किसी को जॉप के लिए इंट्रिव्यू बुक करने को कहती है, और साथ ही अपने बाल भी स्ट्रेट करने लगती है, गलती से उसका माथा हेर स्ट्रेटनर से चल जाता है, और तभी टीपॉट हिलने लगता है, ये देखकर उसके हाथ में जो फोन था वो छूट चाता है, और टीपॉट की तरफ पढ़ने लगता है, जब वो उसका ठकन खोल कर देखती है, तो उसमें कुश डॉलर दिखाई देते हैं, उसे लगता है कि उसके जलने और डॉलर के मिलने में कोई कनेक्शन जरूर है, और इस बात को आस्माने के लिए वो इस बार जान बूज कर अपना फोर हैट चला लेती है, और टीपॉट फिर से हिलने लगता है, और इस बार उसे 700 टॉलर मिलते हैं, इस पर तभी ऐलिस उसे सोर से थपड मारती है, और उसे टीपॉट से निकलने वाले पैसे दिखते हैं, और वो समझ जाती है कि हर बार उन्हें जब भी कोई चोट लगेगी, तो टीपॉट से पैसे निकलेंगे, जॉन बहुत बुरे दौर से गुजर रहा था, इसलिए उसे ए जादा बदल जाता है और वो उसे पैसे बनाने के लिए रख लेता है, फिर वो उसे लेकर कैश और ट्रैश नाउं के एक टीवी शो पर चाता है, जहां होस्ट उस टीपॉट की कीमत 5000 डॉलर्स रगाता है, जॉन को एडील पसंद नहीं आती और वो टीपॉट को वापस ले लगते हैं और बदले में टीपॉट से धेर सारा पैसा कमाते हैं, पर उन्हें ये सब करतो होए तकलीफ के साथ मज़ा भी आता है, क्योंकि खतरनाक तरीके से सेक्स करने पर भी उन्हें टीपॉट से पैसे मिलते हैं, अब एलिस और जान पूरी तरहां से बदल जाते हैं, लेकिन एक दिन अचानक चोर जैसे दिखने वाले दो लोग उनके घर में जबरतस्ती खुश जाते हैं, और जान को पीटते हुए उस टीपॉट के बारे में पूछते हैं, और कहते हैं कि जब से वो टीपॉट खोया था, तब से उनकी ग्रैंड मा एक दिन भी चैन की नीद के बारे में और ज्याता जानकारी पाने के लिए एक लाइबरेरी में जाकर उस से रूलेटेट बुक ठोटे हैं, और उन्हें एक ऐसे बुक मिल जाती है जो कि जादूई चीजों और उनके इस्तमाल के बारे में लिखे गए थी, एलिस की नज़र उस बुक के एक पेज़ की हर चीज़ खरीदते हैं, और बड़े बड़े लोगों को अपनी पाचीज में इन्वाइट करते हैं, इस तरह उनकी जिंदगी बड़े ही आराम से भीत रही होती है, कि एक देन एकेशियन आदमी उनकी डोर बेल बजाता है, और दर्वाजा खोले पर कहता है कि उसका ना जानने के बाद उनका पुराना मकान मालिक अरनी बिन बुलाया उनके घर में खुश जाता है, और उनसे पूछता है कि उनकी जैसे दो कोड़ी के लोग इतनी जल्दी अमीर कैसे बन गए, दिरसल अरनी उस वक्त पिया हुआ होता है, और बेवकुफों जैसी हरकते करता है, फिर अचानक वो उनके हाँ से टीपॉट चीन कर भाग जाता है, जॉन उससे टीपॉट वापस चीनने की कोशिश करता है, पर टीपॉट उचल कर बीच रास्ते में किर जाता है, अरनी उसके उपर अपनी गारी चला कर चला चाता है, पर टीपॉट को जरा सावी स्क्रैश पिर वो उन्हें उस टीपॉट के हिस्ट्री बताते हुए कहता है कि वो टीपॉट अपने समय के सबसे अच्छे और सबसे बुरे लोग के हाथों से होकर खुसरा है। इसलिए अपना पैस अपने टोइलेट पे छुपा कर रखते हैं। और एलिस बेहोश हो जाते हैं। और जब उन्हें होश आता है तो वो देखते हैं कि आप टीपॉट पहले से कम पैसा देने लगा था। पर इस चक्कर में एलिस और जान खुद को इतनी तकलीव दे चुके थे क्या वो टीपॉट से पैसा कमाने के लिए किसी और की हल्प लेना चाते थे। फिर एक दिन वो दोनों बाइकर्स बार जाते हैं और पूछते हैं कि वहाँ सबसे कमीना आदमी कौन है। बार कमाली के एक आदमी की तरफ इशारा करता है। क्योंकि उसके सामने एक स्केटर गिर जाता है और एलिस को टीपॉट से पैसे मिलते हैं। फ्लेम करती है कि वो उसके एरादों को नहीं समझता और उसका साथ नहीं देता ये कहकर वो रोने लगती है। तरह से हर्ट हो जाए और टीपॉट उन्हें जादा से जादा पैसे थे। धीरे धीरे एलिस को एहसास होता है कि उसने अपने सारे राज बता दिये थे और अब कोई भी राज नहीं बचा था। फिर वो दुनों एक दूसरे को हर्ट करना छोड़कर दूसरों को हर्ट करने लगते हैं। वो लोग दूसरों के डार्क सीक्रेट्स उनके करीबी दोस्तों और इश्तिदारों को बताकर उन्हें इमोशनली हर्ट करतेते हैं। और उसके बदले में उन्हें टी-पॉट से मोटी कमाई हो जाती थी। पैसे कमाने के लालच में एलिस इस हद तक चली जाती है कि अपनी ही बहन का डार्क सीक्रेट उसके हस्बेंट के सामने खोलने का प्लान बना लेती है। कि उसका पहला बच्चा उसके हस्बेंट का नहीं भलकि किसी और का था और उस प्लान के मुताबिक वो सब के सामने वो राज़ खोलने ही वाली होती है कि बहन का चेहरा दे कर वो अपना इरादा बतल देती है। बलकि समाज कभी भला हो जाएका। अगले दिन ली को चुपने का फैसला करके वो दोनों सोच आते हैं। पर उस राज जब ऐलेस और जॉन अपने रूम में सो रहे होते हैं, उन्हें नीचे से कुछ आवास सुनाईती थी है। उन्चारों में फाइट होने लगती है, इसे बीच वो दोनों चोर भी टीपॉट को हांसल करने के लालच में वहाँ आ जाते हैं।